नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में मैं अपने कुछ प्लांट्स की शॉपिंग जिन्हें मैं नर्सरी से लेके आया हूं उनको शो करने वाला हूं। कौन कौन से प्लांट्स मैंने लिए और कितने कितने में मुझे वो प्लांट्स पड़े, इन सारी चीज़ों को मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप सभी मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। काफ़ी टाइम से जो है वो लॉकडाउन चल रहा था और ऐसी कंडीशन में ना ही हम नर्सरी जा सकते थे, ना ही नए प्लांट और नए पॉट जो है वो लाकर अपने गार्डन में हम सभी ऐड कर पा रहे थे। तो ऐसे में जो है कुछ पुराने प्लांट्स जिनकी मैंने कटिंग तैयार की थी या फिर जो है जिनकी सीडलिंग की थी, सिर्फ उनको ही मैंने अपने गार्डन में ऐड किया। जैसे कि बिंका की मैंने बहुत ढेर सारी जो है वो कटिंग और सीडलिंग तैयार की थी। इसके अलावा कोलियस की जो है वो कटिंग और seedling, purple heart, snake plant, तो मैंने शो भी किया था अपनी पिछली वीडियो में। लेकिन जो है ऐसे में जो है अगर नए प्लांट्स नहीं आ पा रहे थे तो बहुत ज़्यादा जो है वो बुरा लग रहा था। और कोचिया वगैरह भी मेरे पास एक भी प्लांट नहीं था, तो मैं सारा कुछ जो है लेके आया। वैसे तो नर्सरी में भी बहुत स्टॉक नहीं है क्योंकि एक स्टेट से दूसरे स्टेट जो है अभी भी ट्रांसपोर्ट का बहुत अच्छा जो है वो आ, सुविधा नहीं हो पाई है। तो ऐसे में नर्सरी वाले भी नए प्लांट नहीं ला पा रहे हैं। कुछ पुराने प्लांट्स उनके पास थे और लॉकडाउन में भी उन्होंने कुछ प्लांट जो है वो मंगवाए थे, तो मैं वही सब लेके आया हूँ। तो आपके साथ इन चीज़ों को शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा, मैंने ये तीन portulaca लिए हैं। एक इसमें येलो कलर के फ्लावर आते हैं और इसमें तो ये रेड कलर का फ्लावर आया हुआ था कल, अभी तो मुरझा चुका है। और ये ऑरेंज कलर का, काफ़ी ज़्यादा जो है इनकी कंडीशन ख़राब है। दस दस रुपए में मुझे ये तीनों पड़ गए और उसके पास जो है बिल्कुल ख़राब ही हो रहे थे। तो ये तीन कलर मेरे पास नहीं थे, मेरे पास वाइट था, पिंक था और मैजेंटा कलर था, लेकिन ये तीनों नहीं थे, तो इस वजह से मैंने इनको ले लिया। फिर उसके बाद जो है अगले नंबर पर जो मेरा प्लांट है ये china palm के दो प्लांट है। काफ़ी टाइम से मैं china palm ला के अपने गार्डन में ऐड करना चाहता था, लेकिन मेरे पास पॉट नहीं खाली थे। विंटर के फ्लावर मेरे पास इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में हो गए थे कि मेरे सारे पॉट्स जो है फंसे हुए थे और अब जो है मेरे पॉट जो है वो सारे खाली हो चुके हैं। कुछ में देख रहे होंगे गजनिया वगैरह जो है वो बिल्कुल सूखे पड़े हुए हैं, इनसे सीड कलेक्ट करना है, इस वजह से मैंने छोड़ रखा है। तो ये दो china palm लेके आया मैं। बोला तो उसने सत्तर सत्तर में था और मैंने उस समय उनसे बार्गेनिंग नहीं की, लेकिन जब सारे प्लांट्स मैंने खरीद लिए तो मैंने इकट्ठा जो है वो बार्गेनिंग की, इकट्ठा मैंने कम करा लिया। तो सत्तर सत्तर बोला था, लेकिन जो है अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये सिक्सटी रुपीज़ ईच प्लांट जो मुझ है मुझे पड़े थे। इसके अलावा मैंने ये छः प्लांट कोचिया के लिए हुए हैं और पंद्रह पंद्रह रुपये एक प्लांट का बोला था उसने, तो ये पंद्रह रुपये के एक प्लांट हैं कोचिया के।
और ये एक प्लांट जो है, ये शिंगोनियम का है। शिंगोनियम मेरे पास एक भी नहीं था, पहले थे मेरे पास, लेकिन अब बिल्कुल भी ख़त्म हो चुके थे। बीच में जो है जब मुझे इस घर पे शिफ्ट करना था तो मेरी गार्डनिंग जो है वो बहुत ज़्यादा खस्ता हाल हो चुकी थी, तो मेरे पास ये भी बिल्कुल ख़त्म हो गया था, तो इसको मैं लेके आया। एक प्लांट से मेरे पास कई प्लांट हो जाएंगे, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कटिंग से बहुत ईजिली जो है ये ग्रो हो जाता है। तो ये एक प्लांट सिंगोनियम का था, इसको उसने थर्टी रुपीज़ बोला था। और जैसा कि मैंने बताया कि मैंने ओवरऑल बार्गेनिंग की थी, तो हर प्लांट्स पे आप दस रुपये कम कर कम मान के ही चलिए, दस रुपये पाँच रुपये। और ये आपके सामने ये एक प्लांट जो है ये बैरिकेटेड bougainvillea है। इसमें जो है मैरून कलर के फ्लावर आते हैं, डार्क मैरून कलर के। बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करता है। साथ ही साथ इसकी पत्तियां भी इतनी ज़्यादा खूबसूरत होती हैं कि एक फूल ना भी आए तो ये अलग ही जो है लुक आपके गार्डन में ऐड करेगा। इसका भी उसने मुझे सिक्सटी रुपीज़ बोला था, लेकिन इसको फिफ्टी मान के चलिए, क्योंकि ओवरऑल जो है वो फाइव हंड्रेड समथिंग हुआ था, मैंने उसको फोर हंड्रेड फोर्टी दिया था और बहुत आसानी से उसने ले भी लिया, मुझे बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अगला प्लांट ये गौरी चौरी का प्लांट है। ये तो सूख भी जैसे रहा है, क्योंकि इसकी जड़ें जो हैं वो पूरी नर्सरी में जब ये रखा हुआ था तो अंदर पहुंच के जड़ें इसकी बाहर निकल आई थी और मिट्टी में चली गई थी। तो मुझे ये प्लांट थोड़ा हेल्दी दिखा, क्योंकि इसके अंदर दो ब्रांचेज भी थी ये, और काफ़ी हेल्दी प्लांट लगा, तो मैंने इसी को निकालने को कहा तो, लेकिन ये जो है थोड़ा मुरझा सा रहा है। हालांकि जो है अभी मैं इसको जब रिपोर्ट कर दूंगा इसके अंदर से तो ये सही हो जाएगा। ये एक पिंक कलर का जो है देसी हिबिस्कस भी मैंने लिया है, जिसमें पिंक कलर के फ्लावर आते हैं। इसको दुरंगा भी बोलते हैं, क्योंकि है होता तो ये देसी है, लेकिन इसके कलर जो है वो नॉर्मल रेड कलर के देसी वाले हिबिस्कस के कुछ अलग होता है। तो इसको भी उसने जो है वो फिफ्टी रुपीज़ बोला था, तो फोर्टी मान के चलिए इसको। और ये एक हर श्रृंगार है। हर श्रृंगार मैं पहले भी लेके आया था, लेकिन मेरा वो हर श्रृंगार जो था उसको मैंने जो है वो नवंबर में लिया था, और बीच में उसको यहाँ पे कुछ जानवर भी आ जाते हैं, तो नीलगाय ऐसा जानवर होता है उसको कुछ भी खाने को मिल जाए तो वो खा ही जाता है। तो उसने खा लिया था और उसको खाने के बाद जो है बहुत तेज़ी के साथ सूख गया। ऐसा लोग कहते हैं कि नीलगाय जो चीज़ को खाता है तो वो बहुत भी मुश्किल से चलता है, और वैसा ही हुआ। ये प्लांट जो है मेरा हर श्रृंगार का सूख चुका था, इसको मैं ग्राउंड पे लगाऊंगा। तो ये हर श्रृंगार का प्लांट है, थर्टी रुपीज़ बोला था, तो लगभग जो है थर्टी में ही मान के चलिए इसको। तो ये ये टोटल मेरी ऑल ओवर प्लांट्स की शॉपिंग है, जिन्हें मैं नर्सरी से लेके आया हूँ। कुछ को मैं, कुछ को क्या, सिर्फ हिबिस्कस और हरश्रृंगार को मैं ग्राउंड पे लगाऊंगा, बाकी सबको मैं पॉट में ही लगाऊंगा। बताइएगा गौरी चौरी को जो है वो ग्राउंड पर लगाना ठीक रहेगा, क्योंकि मेरे पास ग्राउंड भी बहुत ज़्यादा है, खाली है। तो वो कमेंट करके बताइएगा कि गौरी चौरी को मैं ग्राउंड पे लगाऊं यानी टिकोमा को, या फिर जो है पॉट के अंदर लगा दूं, कहाँ पर जो है ज़्यादा अच्छे लगेंगे।
तो ये रही मेरी ऑल ओवर प्लांट की शॉपिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। कुछ दोस्त जो है वो लाइक करने में बड़ी कंजूसी करते हैं, वीडियो पे आते हैं, वीडियो को वॉच भी कर लेते हैं, लेकिन वो लाइक करना भूल जाते हैं। तो लाइक के बिल्कुल पैसे भी नहीं लगते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। मुझे लगता है अगर पैसे लगते तो फिर लोग वीडियो पे आने से भी कतराते हैं। तो फ्री ऑफ कॉस्ट है ये। और जो मेरे व्यूअर्स हैं, जिनको मेरी कुछ वीडियोस बहुत पसंद आ रही हैं, मेरे कुछ वीडियोज हैं जिन पर रेगुलर जो है व्यूज आते हैं, उनको मैं वाई टी स्टूडियो से चेक करता रहता हूँ। तो रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, धीरे धीरे करके जो है चैनल ग्रो ही कर रहा है। तो इधर जो है दो तीन दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी, उसका रीज़न ये है कि मौसम भी थोड़ा ख़राब था और कुछ नई चीज़ें जो है वो समझ में नहीं आ रही थी। आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि कौन से टॉपिक पे जो है मैं वीडियो बनाऊं, किस टॉपिक पर आपको जो है वीडियो की ज़रूरत है या सजेशन की ज़रूरत है, तो मैं उसको वीडियो के थ्रू ज़रूर आप सभी से शेयर करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा अगर आप वीडियो पे नए हैं। तो ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.